Hello children, welcome to the channel Spick and Span Learning. इस वीडियो में हम लोग कर रहे हैं क्लास टू मॉरल साइंस का chapter number three. Name of the chapter is be satisfied. मतलब हमें कंटेंट रहना चाहिए, हमारे पास जो है हम उसी में खुश रहें। चलिए अब स्टार्ट करते हैं चैप्टर को। Contentment means to be satisfied. Contentment का मतलब होता है तृप्त हो जाना, यानी हमें और लालच ना करना। It is very important quality. ये हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी गुण है। You must have it. ये आपके अंदर होना ही चाहिए। Everybody can not have every quality. अब सभी के पास तो सेम क्वालिटी नहीं हो सकती। For example, some students are artists, some are good singers, some are good dancers and some are good players. सबके पास अलग-अलग क्वालिटी या गुण होते हैं। जैसे कि कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जो आर्टिस्ट होते हैं। आर्टिस्ट यानी जो अच्छी ड्राइंग करते हैं या क्ले से कुछ बना सकते हैं, कुछ ना कुछ बनाना, क्रिएट करने वाले को आर्टिस्ट बोलते हैं। सम आर गुड सिंगर्स, कुछ ऐसे बच्चे हैं जो बहुत सुंदर से गाना गा सकते हैं। सम आर गुड डांसर्स, कुछ लोग बहुत अच्छा डांस करते हैं। And some are good players, कुछ ऐसे स्टूडेंट भी हैं जो खेलने में बहुत अच्छे हैं। One should realize about his or her inherent quality and proceed accordingly. इसलिए हर किसी को अपने इनहेरेंट क्वालिटी यानी उनके अंदर जो गुण है उस चीज़ को रियलाइज़ करना चाहिए, समझना चाहिए और प्रोसीड अकॉर्डिंगली, उसी के अनुसार उसे प्रोसीड यानी आगे बढ़ना चाहिए। If you are a good dancer, concentrate on dancing. अब यहाँ पे हमारे पास एक एग्जाम्पल है। मान लीजिए आप बहुत अच्छे डांसर हैं तो आपको डांसिंग पे कंसंट्रेट करना चाहिए, फोकस करना चाहिए, मतलब ध्यान देना चाहिए। Do not try to become a good player, और खुद को डांसर ही बनने देना चाहिए, ना कि आप ये सोचें कि मैं एक अच्छा प्लेयर बन जाऊँ। तो गुड प्लेयर बनने पे कोशिश नहीं करनी चाहिए। यहाँ पिक्चर में भी हम देख सकते हैं, यहाँ बहुत सारे बच्चे हैं और सारे बच्चे डिफरेंट डिफरेंट काम कर रहे हैं। ये जो फर्स्ट बॉय है ना जिसके हाथ में ब्रश है, ही इज़ पेंटिंग, ये है आर्टिस्ट। उसके बगल में जो लड़की है, शी इज़ अ सिंगर. इसके बाद एक लड़का डांस कर रहा है and fourth one is a player. तो हर बच्चे में अलग-अलग क्वालिटी होती है, आप सभी में भी डिफरेंट क्वालिटीज़ हैं।
Some children are good looking. इसी तरह कुछ बच्चे देखने में बहुत ही अच्छे होते हैं। While some have average looks. और कुछ बच्चे जो हैं वो सीधे साधे लगते हैं। Be satisfied with what you have and thank God for it. आपके पास जो भी हो आप उसी में खुश रहें और भगवान को इसके लिए धन्यवाद करना चाहिए। Do not urge for more. आपको ये जिद नहीं करनी चाहिए या भगवान से रिक्वेस्ट नहीं करनी चाहिए कि मुझे और ज़्यादा मिले, क्योंकि भगवान को तो पता है ना कि हमें किस चीज़ की ज़रूरत है, इसलिए हमें वही मिलता है। If you are contented, you get peace of mind and you live happily. अगर आपके पास जो है आप उसमें खुश रहते हैं तो आपको बहुत ही शांति मिलती है और अपनी लाइफ को मज़े से जी सकते हैं। तो इसी से रिलेटेड एक कहानी पढ़ते हैं, the crooked oak tree. Crooked का मतलब होता है जो सीधा ना हो, टेढ़ा मेढ़ा। तो ये कहानी है एक पेड़ की जो टेढ़ा मेढ़ा था, सुंदर नहीं था। There was a forest. It had many trees. एक जंगल था जहाँ पे ढेर सारे पेड़ थे। The trees were tall and erect, which made the forest look beautiful. और उस फॉरेस्ट में बहुत सारे पेड़ जो थे वो लंबे लंबे, टॉल एंड इरेक्ट, इरेक्ट यानी बिल्कुल सीधे थे, जिससे कि वो जंगल बहुत ही ब्यूटीफुल, सुंदर दिखता था। However, there was an oak tree. लेकिन वहाँ पर एक ओक ट्री था। It was old, crooked and looked very ugly. वो जो ओक ट्री था ना वो काफ़ी पुराना था और टेढ़ा मेढ़ा था, काफ़ी अगली दिखता था, गंदा दिखता था। It reduced the beauty of the forest. और वो उस जंगल की शोभा को कम कर रहा था। The forest was a part of a kingdom. वो जो फॉरेस्ट था वो एक किंगडम यानी एक राज्य के अंदर आता था। The king decided to gift a palace to the queen. King ने डिसाइड किया कि वो अपनी क्वीन को एक पैलेस यानी महल गिफ्ट करेगा। So as to get the wood, the wood cutters were sent to the forest. तो उस पैलेस को बनाने के लिए उन्हें लकड़ियों की ज़रूरत थी, इसलिए वुड कटर यानी लकड़ी काटने वाले वो लोग फॉरेस्ट में चले गए। Within few hours many trees were felled. कुछ ही घंटों के अंदर बहुत सारे पेड़ों को गिरा दिया गया। The tall, erect and beautiful trees were lying on the ground. और जो लंबे लंबे सीधे और सुंदर पेड़ थे उन सभी को काट कर थोड़ी ही देर में वो ग्राउंड में ज़मीन पर लाइंग यानी पड़े हुए थे।
Almost all the trees were felled, but the oak tree was still there. लगभग सभी पेड़ों को काट कर गिरा दिया गया, लेकिन वो ओक ट्री अभी भी वहीं पर था। Even the woodcutter did not like the old and crooked oak tree. उन वुडकटर्स को, लकड़हारों को भी वो पुराना सा टेढ़ा मेढ़ा ओक ट्री पसंद नहीं आया। The ugly appearance of the oak tree saved its life. उस ओक ट्री की जो अगली अपीयरेंस यानी गंदा भद्दा सा चेहरा था, वो वही उसके जीवन को बचा पाया। The tall trees looked beautiful but they had short life. जो लंबे लंबे पेड़ थे वो खूबसूरत थे, लेकिन उनकी लाइफ, उनकी ज़िंदगी तो छोटी थी। The oak tree was ugly but it had a long life. Oak tree जो कि काफ़ी भद्दा दिखता था, फिर भी उसका जीवन काफ़ी लंबा था। तो इस स्टोरी से हमें क्या मॉरल मिलता है, देखते हैं। Moral of the story is be contented with what you have. मतलब आपके पास जो कुछ भी हो उसी में संतुष्ट रहना चाहिए, खुश रहना चाहिए। तो बच्चों, हमें भगवान ने जो भी दिया है, अगर हमें सुंदरता मिली है या हम कुरूप हैं, हमारे अंदर कोई टैलेंट है, हम पढ़ने में अच्छे हैं या हम खेलने में अच्छे हैं, जो भी हमें मिला है हमें उसी में संतुष्ट और खुश रहना चाहिए। तो इसी के साथ इस स्टोरी को हम ख़त्म करते हैं। Thank you.